है मातादी दोस्तों, तो अभी हम लोग जा रहे हैं दुरगा पुजा घुमने, पंडाल, और बहुत ही अच्छा पल है, आज है हम लोग का ऐश्टमी, महाश्टमी और नौमी दोनों हैं, तो दो दिन और है हम लोग का घुमने का, और उसके बाद दुरगा में आपने घर चल कितना बज़े तक आते हैं सुबह हो जाएगा लगता है तीन चार बज जाएगा आते आते तो अप लोग भी चलिए हमारे साथ हम लोग को भी इंजवाई करेंगे आप लोग को दिखाएंगे जो भी हो सकता है भीड़ बहुत रहेगा इसलिए जितना हो सकेगा उतना ही सुट दोस्तों देखिए हम लोग जा रहा है दुर्गा पूजा घुमने और रात में हम लोग निकलते हैं इसलिए कि रात में कम भीड़ रहता है साम को अगर पांचे बज़े से जाईएगा ना दर से गारवजे तक बहुत भीड़ रहता है जब कि उसमें हम लोग सकेंगे नहीं इ पूइला डुमडी जमसेदपूर का बहुत ही महसूर पंडाल है जो ताज होटल मुंबई का है ना ओही के थीम पर बना है बहुत ही खुबसुरत पंडाल है और देखकर आप लोगों को भी लग रहा होगा कि कितना सुन रहा है देखिए यह हम लोग 12 बज़ रात का देखिए कितना भीड़ है 12 बज़ रात में तो सुचिए कि साम को कितना भीड़ होगा इसलिए हम लोग रात में आते हैं और देखिए जगमक जगमक पूरा जमसेदपूर ही पूरा दुलहन जैसा बन गया है और देखिए इधर जूला होला है पूरा तो साम को जूला खुब चलता ह जो है उस्पेसे ने चुन्हें विन्हें सूस्टरा करते हैं अनलों को क्या ज्यादा यह वह राकार है area दरज़ाल एकर दिखाना मुस्किल है, हम बहुत पंडाल घुमें, परन्तु ज्यादा नहीं सूटिंग कर पाए, भीर के कारण, थोड़ा सा ही सूटिंग किया है, इसी को दिखा रहा है, देखिए यहाँ पर भी पंडाल है, जोकी कापी खुश्तुरत है, यहाँ भी पीछे कसिन में नहीं द अलाब बना है, अब इबरप से बना हुआ है, भुले बाबा का लिंग महाकाल का, तो बहुत ही खुश्तुरत यहाँ भी दर सया गया है, देख सकते हैं, और यह पंडाल है, तो ऐसे ही है, चारुत रख बना हुआ, और बहुत बड़ा बड़ा पंडाल बना है, जहाँ कर दो, हम बेग में रख लेंगे, मोबाइल के ओकी नहीं कर पाएंगे, इतना भीड हो जाता है पंडाल में, जहाँ भीड बहुत बहुत ज्यादा है, वहां में बिल्कुल नहीं निकाल रही हूं, देखिए यहां कितना सुन्दर यहां बना है, वासूराम जी है, गईया है रहा है इसन भागवान है और यहां छोटा भी बनने हैं देख सकते तो जरі फिर्शनागर का पंडालница ये ले पा रही है कि थोड़ा सा अपने आपको सेविधा रहना चाहिए इसलिए और बड़े पंडाल का कुछ अगर मेरा हस्पेंट भी सुटिंग की है उसको में बाद में आप लोगों को डाल दूंगी तो अपलोग देख लिए मातारानी से असिरबाद ले लिजिए देखिए मातारानी कितनी बढ़ियां से बनी हुई है और आप ल अंदिर के अधारित पर लेकिन नाम इसका नहीं जानते हैं एबर ममें इसका है और यहां बहुत बड़े मेला लगा हुआ है जो कि सोट में आप लोगों को दिख जाएगा सोट में बहुत सरा डालूंगी और डाली भी हूँ तो छोटा-छोटा में जो वीडियो बनाई हू जोट में तो उसमें आप लोगों को दिख जाएगा तो देख सकते हैं कितना ही खुबसूरती है और बहुत अच्छा हस्पेन यहां देख रहा है और यहां संख बहुत अच्छा बीक रहा है बोलबं से बहुत सारे लोग आए हैं बिकरी करने के लिए तो संख है और संख यहां खाजा भी बीकरा है जो कि हम लोगं लिए खाजा थोड़ा सा बैच्छे लों के लिए तो हस्पेन लेकर के इधर रहा हैं गाडी में और मैं थोड़ासा यहां वीडियो कस उट कर ले रहे हूं इधर खरीद रहा हैं तब तक और देख सकते हैं काजा और खाजाए एक खाजा 60 रुपया और 17 रुपया का एक ठो मिलता है और यहां बदाम है तो हस्मिन बदाम भी खरीद रहे हैं तो आप लोग भी बदाम खाली जिए बदाम टाइम पास का जरिया होता है तो अच्छा लगता है और मुंगफली खाना भी चाहिए यहां दाना भी छुड़ा के र खुल पत्ती है तो सभी लोग खरीद रहे हैं जिसको इच्छा है खरीदने का जिसको मन है खरीदने का हम लोग ज्यादा दुकान से ले पाते हैं और यहां भी कुछ देख रहे हैं जो बैगल पकाने के लिए जहरना था तूट गया था तो हम बोले कि लिए लिजिए यहां तो यहां चाहा है तो इसीलिए नहीं तो खानेपीने का समान ले लेते हैं कुछ-कुछ लेकिन जादा कुछ Bae Glyy को लेकवा करदे की नहीं है मेला की कुछ पर्शन नहीं यह एंगी मिसा रही कि अधना मुस्किल होता है टाल्स पर जो चटक जाता है, बर्तन रखने के लिए वहुआ ले रहा है, कि उसे सेफ रहेगा, तो वहाँसमें ले रहे है, चछोटे-च्छोटे चीज ़ो है, वहूं ले ले रहे हैं, और मेला का चीज जो होता है, ना क्या होता है, कि फिर आप वापस नहीं कर सकते हैं, गर लेना है तो और यहाँ सब सबुर्दानी है और बहुत कुछ हैं बच्चे लों के लिए खहलाऊना है तो सभी ले रहे हैं और इधर कप थाली प्याली अब भी क्राऎं यहां भी हस्मेंट कुछ फ्ले लेना था ना था today यहां भी संक्षुपिने यही सब है मेला में यही सब मिलता है और जो कुछ भी है बस बने दही है आप लोग और मैं वापस आ रहे हूँ क्योंकि अभी बज गया है साढ़े तीन हो गया है सुबह का साम एगारे वजे का निकले हुए साढ़े गारे वजे का अभी हैस्बिन बोल रहा है कि और पंडाल लेकिन मैं बोली कि नहीं थक गई हूँ अब नहीं घूमोंगी फिर दूसरे दिन घूम लोगी एक दिन और है तो मैं घूम लोगी लेकिन अब मैं थक गई हूँ अब नहीं घूमोंगी तो देखिए कितना चा सजाया गया है चारुतरफ और सुबह का समय है चारुतरफ ची यह आप लोग अब पचलते हैं अभी हम नोग भर पहुंच गए हैं सुबह का बच रहा है चार गड़ी यहां लगा रहा है हुआ है जाड़े गारे से निकले थे गुंते अभी पहुंचे हैं अभी हम जाएंगे और आराम से सोएंगे क्योंकि पुरत ठक गए बच्रूं और फिर जाकर हम अराम से आप लोग को ब्लोग कैसा लगा दुरुगा पुझा का जरूर बताईएगा कमें बंद épि मता रही है सब्सक्राइब करते हूं जैमातादी फिर से एक बार सभी को दुर्गापुजा के हार्दिक सुभ कमना फिर मिलेंगे दुसरे ब्लोग या लाइब में तब तक के लिए जैमातादी अपना ख्याल रखिए अपनों का ख्याल रखिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए और नए लाइकन दबाईएगा तक कि आप लोगों को सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए